नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका uksssc GUIDE में। मेरा नाम है आशीष रौतेला। दोस्तों, आपको जैसे कि पता होगा कि कल 14 अगस्त को क्या हुआ था, जो uksssc आयोग है इसने एक विज्ञप्ति जारी करी थी, यानी कि एक नोटिफिकेशन जारी किया था। और उसमें इन्होंने क्या कहा था, उसमें ये कहा था कि जो अभी डीवी स्टार्ट होने वाला है, ठीक है, अभी मैं जो वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ ये 15 तारीख के है, तो कल 16 तारीख से डीवी स्टार्ट हो रहा है। किसका? आ, जो स्नातक स्तरीय परीक्षा थी हमारी, VDO/VPDO परीक्षा जिसको हम जनरली बोलते हैं, तो उसका, तो उसके लिए जो पोस्ट प्रेफरेंस वगैरह भरी जानी थी, क्योंकि सबको पता है कि ये एक क्लब एग्ज़ाम है, ठीक है, अलग-अलग डिपार्टमेंट है इसमें और जो ग्रेड पे है वो भी डिफरेंट है, तो उसमें क्या होगा कि प्रेफरेंस वगैरह भरी जाएगी। तो उसके लिए इन्होंने क्या किया है, एक विज्ञप्ति जारी करी है और उसमें ये बोला है कि जो आपको प्रेफरेंस वगैरह भरनी होगी ना, वो ऑनलाइन भरनी होगी। इससे पहले तक जब पिछले साल ये vdo का पेपर हुआ था, जो कि कैंसिल हुआ था बाद में, तो उस टाइम पे जो प्रेफरेंस थी वो ऑफलाइन भरवाई गई थी, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी है, वो ये लगी है कि इस बार क्या कर रहे हैं ये लोग, इस बार आपको प्रेफरेंस तो भरवा रहे हैं डिपार्टमेंट की, लेकिन इसके साथ-साथ आपका डिस्ट्रिक्ट कौन सा आपको चाहिए, तो डिस्ट्रिक्ट की प्रेफरेंस भी मिल रही है। तो बस जो ये, अ, विज्ञप्ति है इसमें बस यही लिखा हुआ है, ठीक है। बेसिक सी जो चीज़ें हैं वो मैं बता देता हूँ कि वेबसाइट से आपको, अ, एक लिंक के माध्यम से वो करना है, अपनी प्रेफरेंस वगैरह भरनी है। तो उसमें क्या करना है कि आपको जो यूज़र आईडी होगी ना, वो क्या होगा, वो आपका रोल नंबर हो जाएगा, और जो पासवर्ड होगा, पासवर्ड क्या होगा, पासवर्ड उसका डेट ऑफ बर्थ होगा, ठीक है। और इसके बाद लिखा हुआ कि जो अभिलेख सत्यापन के समय चयनित जो अभ्यर्थी हैं उनके द्वारा, द्वारा जो विभागवार ऑनलाइन भरे गए जो विकल्प हैं इनको सबमिट करने के बाद दो प्रतियों में प्रिंट आउट निकालना है। यानी कि जब आप अपनी प्रेफरेंस भर लोगे ना, अभी मैं आपको बताता हूँ कि आगे किस तरीके से प्रेफरेंस भरना है, स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा मैं आपको, ठीक है। तो आराम से इस वीडियो को देखना। तो जब आप पूरी प्रेफरेंस भर लोगे ना, तो उसके बाद आपको उसका ना प्रिंट आउट निकालना है। और जब आप प्रिंट आउट निकाल दोगे ना, तो प्रिंट आउट की भी क्या करनी है, दो फोटो कॉपी लेनी है आपको। दो फोटो कॉपी क्यों लेनी है, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि दो सेट बनेंगे, जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं, ठीक है, उनके क्या बनेंगे, दो सेट बनेंगे। तो सारे डॉक्यूमेंट्स यहाँ एक सेट में जाएंगे, दूसरे वाले में भी जाएंगे, मतलब वो फोटो स्टेट लगेगी। तो एक जो ये प्रेफरेंस वाली जो, आ, वो है ना प्रिंट आउट, एक, एक सेट में लगेगा और एक दूसरे सेट में लगेगा, तो दो फोटो कॉपी वो करनी है। तो बस ये चीज़ है। और इसके बाद मतलब वही चीज़ है, ठीक है, सबमिट वगैरह करने के बाद प्रिंट आउट वगैरह निकालना है। तो अभी तक क्या हो रहा था कि कल तो इन्होंने ये बता दिया था, लेकिन इन्होंने वो लिंक ओपन नहीं किया था। इवन अभी शाम को 7 बजे तक भी इन्होंने वो लिंक ओपन नहीं किया था। अब वो पता नहीं इन्होंने इतना टाइम क्यों लगाया, क्यों लगा, तो अब जाके वो लिंक ओपन हुआ है। तो कल जिन लोगों का, अ, डीवी होगा शायद से वो लोग पैनिक हो रहे होंगे। वैसे तो इसमें पैनिक होने वाली बात नहीं थी, क्योंकि इन्होंने अपनी तरफ से लिंक ही जारी नहीं किया था, तो भाई कहाँ से भरते, कहाँ से वो करते। तो फिर भी अभी इन्होंने डाल दिया है। तो आप चाहे तो अभी इसके बाद अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो आप अपना लिंक भर सकते हो, मतलब जो आपकी प्रेफरेंस वगैरह है उसको भर सकते हो लिंक के माध्यम से।
तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कैसे कैसे करके भरना है, ठीक है। तो ये सबसे पहले आप इसको खोल दोगे, ठीक है, किसको, ये वेबसाइट है, फ़ोन से भरना चाहो फ़ोन से भर सकते हो, अगर आपके पास लैपटॉप वगैरह है उससे चाहो उससे भर सकते हो। तो सबसे पहले आप वेबसाइट ओपन करोगे, ठीक है। वेबसाइट का नाम क्या है, वेबसाइट का नाम है ये, ठीक है, ये ध्यान रख लेना। इसको आप ओपन करोगे और ओपन करने के बाद जो होम पेज आता है नीचे नीचे अगर आप इसको स्क्रॉल करते जाओगे तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे जो पहला वो आएगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे क्या लिखा हुआ, स्नातक स्तरीय परीक्षा के विभागों की ऑनलाइन वरीयता भरने हेतु क्लिक करें। तो आपको इस पहले वाले पे ही क्लिक करना है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे वैसे क्या आ जाएगा, वैसे आपके पास एक नई विंडो खुल के आ जाएगी, ठीक है। और ये नई विंडो जो है इसमें देखो क्या लिखा हुआ है, इसमें लिखा हुआ है कि जो कैंडिडेट है उसकी जो पोस्ट की जो चॉइस है, मतलब जो प्रेफरेंस का फॉर्म है वो ये है। तो यहाँ पे आपको क्या लिखना है, यहाँ पे आपको सेलेक्ट सेलेक्ट एग्ज़ाम करना है। तो इसमें आप प्रेस करोगे तो ये ग्रेजुएट लेवल का एग्ज़ाम हो जाएगा, ठीक है। पोस्ट कोड जो ये है यहाँ पे देख रहे हो, इसने ऑटोमेटिकली फिल हो गए, ठीक है, तो ये ऑटो फिल में हो गई। अब यहाँ पे आपको अपना रोल नंबर डालना है, जो भी आपका रोल नंबर है, ठीक है, यहाँ पे आप रोल नंबर डाल दोगे और रोल नंबर के बाद नीचे क्या है, यहाँ पे आप क्या करोगे, अपना डेट ऑफ बर्थ डालोगे। तो जैसे आप यहाँ पे इनको करते हो उसके बाद यहाँ पे आगे इस वाले बटन पे जो यहाँ पे ये है ना नेक्स्ट पे क्लिक कर देना, ठीक है। तो जब आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो आपके पास एक दूसरी विंडो खुल के आ जाएगी। तो वो विंडो कैसी है मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों आपके पास जो अगली विंडो खुलेगी वो कुछ इस तरीके से खुलेगी। तो यहाँ पे ये आ, मतलब आ, मैंने अपने उससे खोला, अपने रोल नंबर को डाल के, ठीक है। यहाँ पे ये सब आएगा, बाकी डिटेल्स आ जाएंगी, रोल नंबर आ जाएगा, कैंडिडेट फादर्स नेम आ जाएगा, यहाँ पे जो कैंडिडेट का नाम है यहाँ पे ये आ जाएगा, ये मेरा खुद का है, ठीक है, कैटेगरी वगैरह आ जाएगी। तो इसके बाद नीचे क्या आएगा, जैसे आप इसको नीचे नीचे करोगे तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये है पोस्ट एंड डिपार्टमेंटल डिटेल्स, तो ये आपको यहाँ पे दे रखी है, ठीक है। अगर आप देख पा रहे होंगे इसको तो यहाँ पे दे रखी है ये, जैसे यहाँ पे है क्या, सहायक समाज कल्याण अधिकारी, छात्रावास अधीक्षक, सहायक समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा सॉरी चकबंदी अधिकारी, संवीक्षक, ठीक है, संरक्षक कम डाटा एंट्री ऑपरेटर। इसके अलावा जो ये है ग्राम पंचायत विकास अधिकारी, जिला पंचायतन अधिकारी अल्मोड़ा, और यहाँ पे क्या है, ग्राम पंचायत विकास अधिकारी कहाँ है, बागेश्वर। तो आप समझ रहे हो, तो जो vdo और VPDO की है ना, तो उनमें क्या है, उनमें भी डिस्ट्रिक्ट वाइज दे रखा है। पिछली बार जब हमने डीवी करवाया था तो उस टाइम पे क्या हुआ था, हमारे पास बस ये प्रेफरेंस भरने के लिए आया था कि आपको vdo चाहिए या VPDO चाहिए। तो उसमें दिक्कत ये हो रही थी, जैसे फॉर एग्जांपल मैं हूँ तो मेरे को जैसे पहले क्या चाहिए, मेरे को vdo चाहिए, तो मेरे को अगर vdo चाहिए लेकिन मेरे को मेरा जो डिस्ट्रिक्ट है, मेरे को होम डिस्ट्रिक्ट में चाहिए, जैसे मुझे जहाँ भी चाहिए, मुझे फॉर एग्जांपल देहरादून में चाहिए, मुझे vdo चाहिए, लेकिन मुझे अगर वो vdo देहरादून में नहीं मिल रहा है तो फिर मैंने उसके बाद VPDO डाला था, ठीक है। तो अब इन्होंने क्या करना था, अब VPDO भी मुझे क्या देहरादून में चाहिए, मतलब मेरी जो पहले डिस्ट्रिक्ट की चॉइस क्या है वो है देहरादून की, तो मुझे vdo मिले या VPDO मिले, मुझे देहरादून चाहिए था। लेकिन पहले क्या प्रॉब्लम थी, पहले अगर vdo आपको देहरादून में नहीं मिला ना तो वो आपको कहीं और भी डाल सकते हैं, यानी कि जो आपका होम जो मतलब आपका एड्रेस है, जो परमानेंट एड्रेस है या जो भी एड्रेस है, उसके अकॉर्डिंग आपको दे सकते थे। लेकिन इस बार क्या है, इस बार अगर आपने डाल दिया, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने vdo देहरादून डाल दी, ये मेरी चॉइस हो गई पहली, दूसरी चॉइस मेरी है VPDO देहरादून। तो अगर मेरे को vdo देहरादून नहीं मिलता है तो अब मेरे को VPDO देहरादून मिल जाएगा। तो कहने का मतलब ये है कि मेरे को देहरादून डिस्ट्रिक्ट अब मिल जाएगा, ठीक है। तो आप अपने डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंग, जिस डिस्ट्रिक्ट में आप काम करना चाहते हो उसके अकॉर्डिंग इस चीज़ को भर देना, ठीक है। बाकी चॉइस तो हर किसी की अलग अलग होती है, आ, मेरी प्रेफरेंस अलग होगी, आपकी कुछ और अलग होंगी, तो अपने हिसाब से इसको भर लेना। मैं बस यहाँ पे ये बता रहा हूँ कि भरना किस तरीके से है। तो नीचे ये सारे पोस्ट लिखे हुए हैं, ठीक है, आप इनको देख लेना, आपके उसमें भी सेम आएगा। तो यहाँ पे जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे चूज़ किया, मैंने क्या चूज़ किया, मैंने सहायक समीक्षा अधिकारी जो है ये वाली पोस्ट, ठीक है, मैंने फॉर एग्जांपल इसको मैं अपनी पहली चॉइस डाल रहा हूँ। तो यहाँ पे सहायक समीक्षा अधिकारी के आगे हम ऐड कर देंगे। तो जैसे ही हम ऐड करेंगे ना, तो ये यहाँ पे ये देखो, ये नीचे से बन के आ गया, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे मैंने एक और पहले डाल दिया था, तो जैसे मैंने पहले सहायक समीक्षा अधिकारी जो है वो उत्तराखंड अधीनस्थ चयन सेवा आयोग डाला, ठीक है। तो ये पहली चॉइस हो गई मेरी, चॉइस सीरियल नंबर लिखा हुआ, ठीक है, ये वाली हो गई। दूसरी क्या है, दूसरी सहायक समीक्षा अधिकारी राज्य निर्वाचन आयोग जैसे मैंने अभी डाली, तो वो दूसरी हो गई। अगर मैं अब तीसरा क्या हूँ, अगर मैं फॉर एग्जांपल तीसरा डाल देता हूँ मैं, जैसे मैंने यहाँ पर क्या डाल दिया तीसरा, जैसे मैंने यहाँ पे डाल दिया क्या, सहायक सहायक समाज कल्याण अधिकारी, तो मैंने यहाँ पे अब ये डाल दी। तो अब अब नीचे देखोगे तो नीचे कितनी हो गई, नीचे हो गई ये तीन हो गई, ठीक है, तीन तीन चॉइस मैंने डाल दी। तो अब इसमें ये सीन है, जैसे वहाँ पे यहाँ पे किसी ने चौथे नंबर पे क्या डाल दी, जो सहायक प्रबंधक वगैरह है वो डाल दी यहाँ पे, ठीक है, पाँचवें पे vdo डाल दी, VPDO, अपने अपने हिसाब से डाल सकते हो। तो इसमें बहुत लोगों को कन्फ्यूज़न ये है, जो लेवल सिक्स वाले हैं और जो ये सहायक समीक्षा अधिकारी वगैरह वाले हैं, उनको कन्फ्यूज़न ये है कि अगर फॉर एग्जांपल इसमें आपको पता है कि टाइपिंग टेस्ट है और टाइपिंग टेस्ट के साथ एक कंप्यूटर टेस्ट भी होना है, तो काफ़ी लोगों को ये ये डाउट है कि अगर माने बात उन्होंने पहली चॉइस उन्होंने सहायक समीक्षा अधिकारी ये डाली और दूसरी भी सहायक समीक्षा अधिकारी डाली, और अगर उनका वो पेपर पास नहीं हुआ, यानी कि वो टाइपिंग में बाहर हो गए या कंप्यूटर वाले पेपर में बाहर हो गए, या फिर उनसे आगे जो वाले बंदे हैं उनको ये मिल गया, तो कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि उनको सीधा vdo मिलेगा या फिर वो हट जाएंगे, ऐसा नहीं होगा। अगर आपकी जो पहली चॉइस है वो अगर आपको मिल जाती है आपकी मेरिट के हिसाब से तो आपको वो मिलेगी, अगर वो भर गई है तब आपको आपकी दूसरी चॉइस मिलेगी, अगर दूसरी भी भर गई है तब आपको आपकी तीसरी चॉइस मिलेगी, तीसरी भी भर गई है तब आपको चौथी मिलेगी। तो यानी कि कहने का मतलब ये है कि जो पीछे पीछे वाले होंगे जिनके कम नंबर हैं, तो हो सकता है कि उनके लेवल सिक्स लेवल फाइव की पोस्टें तो पूरी भर चुकी होंगी, तो वो भले उनको प्रेफरेंस डाल सकते हैं लेकिन वो उनको मिलेगी नहीं क्योंकि वो ऊपर भर चुकी होंगी। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आप चॉइस के हिसाब से डालते हो तो पहले जो सबसे ऊपर जैसे rank one, rank two, rank three है, इनको तो शायद इनकी पहली चॉइस ही मिल जाएगी, ठीक है, उनको दूसरे नंबर पे आने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जैसे जो बीच बीच के हैं तो जो उनके ऊपर जितने हैं अगर वो भर गई तो वो नहीं मिलेगी, तो उनके नंबर आने तक जो खाली है और जो उनकी पहली चॉइस है वो मिलेगी। तो I hope आप समझ पा रहे होंगे इस चीज़ को। तो यहाँ पे जब आप ये कर देते हो ना, तो उसके बाद आपको ये दबाना है क्या, फाइनल सेव करके दबाना है, ठीक है। और बस ये इतना ही है। और उसके बाद जब आप ये करोगे, मैं इसको अभी फाइनल नहीं भर रहा हूँ क्योंकि मैं अभी बाद में भरूंगा, अभी तो ये ऐसी ही है, मैंने बस डेमो के तौर पे बताया था। और आपको ना इसको ना प्रिंट आउट करना है। प्रिंट आउट के लिए क्या होगा, प्रिंट आउट के लिए यहाँ पे साइड साइड में ये आ जाएगा, इसमें तो भले आ नहीं रहा है, लेकिन जब आप उसको करोगे ना, जब फाइनल सबमिट हो जाएगा तो उसके बाद प्रिंट आउट का ऑप्शन आएगा वहाँ पे, उसके बाद प्रिंट आउट निकाल देना है और उसकी दो कॉपी करनी है। तो दोस्तों आई होप चीज़ें आपको काफ़ी क्लियर हो चुकी होंगी इसके बाद, ठीक है। आराम से भरना, कोई दिक्कत नहीं है। और ये ध्यान रख लेना कि पोस्ट प्रेफरेंस ढंग से भरना, क्योंकि शायद से पोस्ट प्रेफरेंस बाद में चेंज नहीं होगी, ठीक है। और इन चीज़ों का विशेष ध्यान रख लेना कि जो ग्राम पंचायत विकास अधिकारी है तो ठीक है, ये कौन से ज़िले का है, तो ज़िले के हिसाब से भी ध्यान में रख लेना। आप क्या कर सकते हो कि जैसे vdo अल्मोड़ा आपने पहली चॉइस डाल दी तो VPDO अल्मोड़ा आपकी दूसरी चॉइस हो सकती थी, मतलब हो सकती है अभी भी, ठीक है। तो अपने हिसाब से डालना, जो डिस्ट्रिक्ट आपको पहले चाहिए जिस भी पोस्ट के लिए, अगर आप ऊपर ऊपर रैंक वाले नहीं हो तो उनको उस हिसाब से डाल देना। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। इसके अलावा भी अगर आपको अभी भी डाउट है तो अब आप मुझे टेलीग्राम पे मैसेज वगैरह कर सकते हैं। तो मैं कोशिश करता हूँ कि जो भी लोग मुझे मैसेज करते हैं, कोशिश करता हूँ कि उनके हर मैसेज का रिप्लाई कर पाऊँ। तो आपको अगर कुछ पूछना होगा तो आप वहाँ पे मैसेज कर लेना, ठीक है। लेकिन गलत मत भरना ये प्रेफरेंस वगैरह, क्योंकि प्रेफरेंस बाद में चेंज नहीं होती है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।